सर्दियों का समय आ गया है और सर्दियों के आने के चलते इंदोर में गुड की डिमांड काफी बढ़ गई है लेकिन इस बार इंदोर में आम गुड से इतर बड़े गुड की डिमांड है यहां वैसे तो गुड खाना सभी को काफी फसंद होता है गुड से ने खास समग्रिय भी त्यार की जाती हैं लेकिन ठंड के समय गुड़ खाना स्वास्त के लिए बेहद लाबदायक माना जाता है हम आपको बता रहे हैं इन दौर में मिलने वाले बड़े गुड़ के बार जहां आपको एक ही गुड़ दो और तीन किलो का देखने को मिलेगा जहां इन दौर में मिलने वाले दो और तीन किलो के गुड़ की ठंडाते ही डिमांड काफी वड़ गई है जहां बड़ी संख्या में लोग इसकी खरीदी के लिए पहुच रहे हैं इसका कारण है स्वास्त के लिए बेहद ही लाबदायक है साथ ही अपने बड़े आकार के बज़ए से हैं इसमें सारे निशुरल तत्त पाया जाते हैं जिन में कैलसियम, फास्फोरस, मैगनीसियम, पोटैसियम, लोह और जिंक ताबिक तत्त भी सामिल हैं उन्होंने बताया कि यह गैस की प्राबलम पाचन और ताकत के लिए काफी मातपूर माना जाता है इसका रेट पचास और सा प्राइटी का रेट 60 रुपए किलो है वहीं व्यापारी ने बताया कि इसकी मिठास भी काफी अलग है जो सामान गुड से काफी अलग है जिसका और से इसका उप्योग ठंड में बनने वाली गजक मिठाई बनाने में हैं विकिया जाता है करेली तो यह दोनों बिराइटी आप वही सिमकाते हैं कि तो आकार में काफी बड़े हैं समान गुड़ से किलो की लगबग की बेठ्के होना आती एक किलो सो ग्राम एक लो के अंदर की प्रिये अच्छा क्या रेट क्या रहता है इसका यह भी 50 रुपय किलो 50 रुपय किलो प् तो मतलब सेम प्राइज ही लगबग रहता है ठीक एक बाद सुना मताईगे सिवा अगरवाद